नमस्काल दोस्तो, स्वागत आप सभी का अज मेरे YouTube चैनल में मेरे क्या आप सभी का अपना YouTube चैनल है तो आज की यूदिव में आप लोग को बताऊंगा जैसा की टाइटल में लिखा हुआ है How to make a YouTube चैनल åर उसको कैसे कैसे पूरा complete process में आपको बताऊंगा ये वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है तो वीडियो को शुरू से आखिर तक देखें जिससे कि कोई आप से step ना छुटे तो इस वीडियो को जल्दी से जल्दी शुरू करते हैं उससे पहले आप सो इससे मेरे request हैं जिसकी से ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब न प्रेकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट टेकनोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो दोस्तों अब आगे हम अपने laptop की स्क्रीन पर जहां पर मैं आप लोगो बताऊंगा कि कैसे कैसे step हैं सबसे पहले हम अपने गुगल पे जाएंगे महाँ पे जाएंगे महाँ पर यूटीव सर्चे रेंगे और यूट्मस करने के बाद देख रहे हों क्यों पर क्लिक करना है mac इमेल एड्रस या फोन नम्बर से लोग इन करने को बोलेगा तो हमारे पास वह है नहीं तो हम उसको क्रेट करेंगे इसमें एक माई सेल्फ हो रहे कि बिजनेस का अप्षन आएगा तो हम माई सेल्फ करेंगे उसके बाद मैं अपना एक अकाउंट क्रेट कर लेता है वह बार नहीं होती है वह में एक बार बर देता हूं इसके अंदर उसके बाद फिर आगे के हम स्टैप करते हैं यह सारा डाटा जब हम भर देंगे वह सारा डाटा यहां पर हमारी mail आईडी बगार सब बन जाएगा उसका पासवड बगार डालकर हमें यह हमारा आ गया यहां पर कि email id नहीं है तो दूसरी डाल दी तो उसके बाद यह हैं आप हमसे phone number या email address में से एक चीज मांगेगा वो मांगेगा हमारी alternate होगी कि अगर किसी दिन हम इसका password बूल गे तो उसकी जगहे पर उस चीज को हम एड कर देंगे हम इसको स्कीप कर देते हैं और उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं तो हम इसके बाद इस पर अग्री करेंगे तो इसकी टर्मस प्रैइसी पोलिशी जो यूटीव की होती वह सब आ गई हम इसको एकसेप्ट कर लेंगे और वेसी बाते एकसेप्ट करने उसके यहाद इस पासवर्ड का हम सेव कर देते हैं गूगल पर कि बार बार ना डालना पड़े उसके बाद हम अंगले स्टेप पर बढ़ते हैं देखो यहाँ पर आ गया है कि यूटूब पर रजिस्टर्ड हो गए हो और नाम भी आ गया है कि जो देवासिलोने के नाम चैनल बनाया है वह चैनल अमारा आ गया है लेकिन अभी इस पर सब्सक्राइबर दिखा रहा है तो हम यहां पर जो हमारा account है उस account का यहां पर registered भी आ गया है लेकिन अभी हम इसको studio जो है इसका उसके अंदर जाएंगे हम और वहां से इसको login करेंगे उससे पहले हम जब अगर यहां पर video अपलोड करने के लिए भी जाते हैं तो वहां पर भी हमसे हमारा channel मांगेगा क्योंकि अभ आपको यहां पर हम creator studio के अंदर जाएंगे अपना जो classic वाला है अगर आपका automatically new वाला studio बीटा आता है तो उसको चेंज करके creator पर आईए classic वाले पर होहां पर create a channel आ जाएगा उसके बाद यहां यहां पर आगाए यूज YouTube आजे जो हमारा channel का नाम है वो हमने इसमें डाल देन इसको मैं उपर कर देता हूं पूरे के पूरे को एक ही नाम में डाल के कोई मतलब पीछे हमने चलो यह चैनल क्रेट कर दिया देवाशलो निया व्लोग के नाम से तो यह देखो यहां पर यह studio studio बीटा वाला वर्जन आ गया जो इसका भी जो यह वर्जन पूरी तरह से उप आप होते हैं वह सब हम जाएंगे और यहां से उसके बाद आगये हैं हम यहां पर यूट्यूब imp श्टूडियो के जो लाइव जाने वाले obsnons हैं उन सब पे आ गये हैं यहां पर यहां पर श्ट्रीम करने के tighten और उसके बाद यह live event के यह हमने देखे हैं जो में वैब कैम तो हमारा इसके अंदर फिर हम कम्यूटी में देखते हैं कम्यूटी के अंदर हमारे जो कमेंट्स हैं वो हैं और उसके लावा जो हमारे सब्सक्राइबर्स वगारा जो जितने होते हैं दूसरा हमारा जो सब्सक्राइबर्स है उनके बारे में है कि कौन सा सब्सक्राइबर है क जो हमारा data होता है वो है उसके बाद है कि community setting community से related जो आपके moderator आप यूज़ करना चाहते हो या उसके अपलावा तो जो आप किसी को अपने साथ मतलब user रखना चाहते हो वो सब है उसके बाद यह हमारा मैन उप्सन आ गया है चैनल वाला जिसके अंदर हमारी मैन मैन चीज़े हैं तो यह हमारे जो copyright status है यह आ गया है जो copyright है community guidelines और copyright status है हमारे अब पहले तीन होते थे अब चैयार हो गए है पहले में आपको सिर्फ warning दी जाएगी बाकी तीन में आपको strike लगेगी और अगर तीनों strike आपकी लग जाती है तो आपको चैनल आपका terminate कर दिया जाएगा यूट्यूब के उपर से तो make sure कि आप ऐसी कोई violence वाली चीज़े अप्लोड ना करें जिससे कि आपका चैनल demonetize हो जाए और terminate हो जाए यूट्यूब से तो उसके बाद ये इसके काभी सारे options है नीचे यूट्यूब के uploading सिर्फ हमारा भी enable है उसके लावा हमारा कोई भी दूसरा ये एक unlisted और private video करने वाला उन लेबल है उसके लावा बागी सारी चीज़े अनेवल नहीं है वो अभी enable नहीं होंगी वो सारी चीज़े हमारी enable तब होंगी जब हम उसको वो जब हम इसको वेरिफाई कर देंगे अपने चैनल को YouTube से तो यहां पे वेरिफाई का option आगया हम यहां से इसको verify करने click करेंगे तो यहाँ पर आपके phone number से आपका link मांगेगा तो हम यहाँ से phone number का link एक बार इसमें डाल देते हैं तो यह मैंने उसके अंदर link डाल दिया है दोबारा से यह studio beta में खुलेगा तो मैंने इसको click करके दोबारा creator studio में मैं यहाँ से चला जाऊंगा तो यह भी दोबारा हम creator studio के अंदर आ गए हैं यहाँ पर आपके जो options हैं वो dashboard आ गया है आपका dashboard के अंदर आपका यह show करेगा कि कौन-कौन से आपके कितने viewers हैं कितने subscriber हैं और क्या-क्या कहां पर वो सब चीज़े आपके यहाँ पर show करेगा dashboard के अंदर कि कौन सी वीडियो पर कितने like आए हैं कितने like नहीं आए हैं वो सब चीज़े यहाँ पर आपकी show करेगा उसके बाद यहाँ आपका video manager है video manager के अंदर आपकी जो videos बगरा हैं वो सब यहाँ पर show होंगी कि कौन-कौन सी video कैसी है और कितनी है और कितनी-कितनी video आपके जो हैं वो सब आता है उसके बाद यह जो आपका goal आई वाला आया था अब यह हैं आपका यहाँ पर आता है monetization जिसके लिए हम अपना channel बना रहे हैं और वेसी बात है कि हर कोई monetization के लिए channel बना रहा है यह वाले जो option है यह आपके monetization के बाद ये enable होगे जब आपका monetization enable हो जाएगा तो अभी हम monetization पे देखते हैं कि कैसे कैसे हम monetization अपने channel पे apply करेंगे तो उसके लिए हम अपने monetization वाले इसको enable करने के लिए कोशिज करते हैं तो अभी आगया monetization का हमारा की monetization कैसे कैसे मिलेगा इसमें 4000 गंटे और subscribers का show कर रहा है कि जब ये पूरे हो जाएंगे तो आपको monetization उस टाइम पे मिलेगा तो इसके चार steps हैं हम इन steps को सुरू करते हैं और सबसे पहला step जो है read and agree और YouTube program terms तो उसके लिए हम click करते हैं यहां पे इनकी terms आ गई है सारी पढ़ो ना पढ़ो एगरी तो सब को करना ही है तो हम सिधा सिधा इनको एगरी कर देते हैं चारो terms and conditions को और accept करते हैं इसको उसके बाद आ गया दूसरा कि adsense के लिए आपको sign in करना है तो adsense का अगर आपका ओलेडी अकाउंट है किसी दूसरे YouTube चैनल का तो आप उसको sign in कर सकते हो या फिर आप अपना नए अकाउंट कर सकते हो उसके लिए मैं एक separate से वीडियो बना दूंगा कि कैसे कैसे आप adsense का अकाउंट क्रियेट कर सकते हो अब यह इसमें लिखा हुआ कि अगर आपका अकाउंट है तो और अगर नहीं है तो भी उसको आप नए अकाउंट बना लेजिए तो यहां पर हम next पर क्लिक करेंगे नीचे और अपना एक नए अकाउंट क्रियेट कैसे होता है वो मैं आपको बताता हूं यहां पर जैसे अभी हमारा यह चैनल है यह हमारी जिमरा आइडिया तो हम इसको क्नेट कर सकते हैं लेकिन मेरे पास अपना अपन फरίαव नियान अकाउंट अके एक्टिवीट कर लेता हूं हो मैंने अपना कांट अक्ट्वीट करा लिए और एक्शैचन की है और नोईग है डोनों चैनल चैनल की आपस में विसमनें कर दी है कि हमारे हुमारी जो मेला डिए है जिससे हमारा दूसरा ग्सैंक् यह दो बारा से हमें वहां पर रीडिरेक्ट करा देगा YouTube के उपर जैसे हम यहां से रीडिरेक्ट पर खलिक करेंगे तो अभी यह हमारा दोबारा YouTube का अगया यहां पर हमारे दो steps complete हो सके आप जो तीषरा step है यह एड के लिए यह काफि़ इंपोटेंट step है तो अभी हम यहाँ पे start पे click करते हैं तो यहाँ पे यह बताता है कि हमें add कहां कहां पे चाहिए banner add चाहिए नीचे add चाहिए या जो skip करने वाली add होती है वो चाहिए मेरे according आप सभी को सारी जितनी भी add होती है उन सभी add पे आप टिक कर दीजिए और लेड़ी add comes आती है और जो यह उपर का है इसको जरूर आप अक्टिवेट कर दीजिए ताकि जो पुरानी आपकी वीडियो है और जो अगली वीडियो है उन सभ पे add अक्टिवेट हो जाए वरना वो पुरानी वीडियो पे add अक्टिवेट करेगा तो हम इसको उसके बाद save कर देते हैं गृ सेव करने के बाद हमरे सारे उप्शन सेव हो गया देखो अब यहां पे नीचे आ गया है हमारा जीरो सुब्सक्राइब जीरो वजीवर्च फ़ाइब है अब ऊश्टायम है हमारा तो हमें यह जब हमारा एक एक महीने नहीं एक साल के अंदर जब हमारा यह कंप्लीट हो जाएगा तरहने यह हमारा सम्मीट तो हो गया है लेकिन रिव्यू के लिए भी नहीं जाएगी यह वैसे लिखा इसमें रिव्यू लेकिन बाद में जाएगी मॉनिटाइजेशन वाला तो आपको पता यह जो जो आप अपने चैनल के लिए डालते हो कोमन रहता है तो वो सारी चीजे यहां पर एक बार डाल दीजिए उसके बाद जब भी आप वीडियो अपलोड करोगे तो चीजे अपने आप वहां पे उसके अपलोड डिफाल्स के अंदर आ जाएंगी वो आपको बार बार अपनी यूट्यूब चैनल के ऊपर अपने डिस्क्रिप्शन में लिखने ही जुरूरत नहीं पड़े ही और यहां से एड्स वोगरा के जो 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 अप्शन है वो सारे भी यहां से आप जो एक्टिव करना चाते हो एक्टिवेट कर सकते हो तो उसके बाद अगला अप्शन हमारा ह ब्रेंडिंग के लिए जो हमारा वाटरो में होता है आप में देखा हो लगा हमारा वाटर मार्क इने यह चिनल के नीचे और फेंगा गी लोतकि उसके बाद आपको यह वीडियो कहां से वीडियो में यह बैकराउंड आपको यूज करना है, स्टार्टिंग से यूज करना है, बाद में यूज करना है, तो वो चीज आपको यहां से टाइमिंग आप यहां से सेट कर सकते हो, कस्टम लेकिन मेरे अकोर्डिंग आपको एंट उसका logo change कर सकते हो और उसके अलावा country कौन सी आपकी वो आप यहां से select कर सकते हो advertisement जो आपकी है उसके according जो जो चीजे होती है और Edward के account अगर आपका है अगर आप अपने चैनल के वो ads करना चाते हो तो Edward से वो ad होंगी तो आप यहां से अपने adwords account से आपके account को link कर सकते हो उसके बाद आपका यहां पे आजाता है जो चैनल अगर किसी website आपकी है उससे आपका channel link है तो आप अपनी website का यहां पे link डाल सकते हो और उसके अलावा यह जो channel के हैं कुछ चीजे subscriber count आप अपना show करना चाते हो show कर सकते हो और अगर आपको नहीं show करना चाता आप यहां से disable उस चीज़ को कर सकते हो और अगर Google Analytics आप use कर सकते हो करते हो तो यहां से आप अपनी ID डाल दीजिए वहां पे आपका पूरा पूरा आपके channel का data वहां पे आ जाएगा उसके बाद आप यहां से हम अभी इसके channel का जो logo है हमारा वो channel का logo हम यहां से change करेंगे तो उसके साथ ही हमारे channel पे खुल गया है कि यहां पे आप channel का और channel art दोनों change कर सकते हो तो पहले हम channel का logo change करते हैं उसके लिए हम कोई random file उठाते हैं और channel का logo हम अपना change करते है वाँ से तो अभी के लिए मैं कोई भी एक random file selector कर लेता हूं और उसको..., मैं यहां पे upload कर देता हूँ तो यह क्या चलो कोई नी जो भी है तो यह भी हमारा चैनल पर हमने लोगों स्लेक्ट कर दिया यह हमारा यहां पे तो आ गया लेकिन वहाँ पे आने में time लेता है कुछ वैसे तो टाइम बोलते है 24 आउर्स का लेकिन उससे पहले ये आ जाता है उसके बाद हम अपना channel art भी यहां पे upload कर लेते हैं channel art upload करने के लिए हमे channel art पे click करते हैं między so photographer जरए हम अब ही के लिए हम यहाँ पे जो इसका gallery है इसके कोडिंग सेलेक्ट करके और इसको सेव कर देते हैं यह हमारे चैनल आर्ट में यहाँ पे सेव हो जाएगा आपकी जो जो आपको चैनल के उपर जो जो चीजे करनी हो आपकी 90% आप समझ चुके हो क्या क्या करना है और अगर Google Analytics यहाँ पर अगर आपको अपनी चैनल का Analytics देखना है तो उसके लिए आप आप स्टूडियो बेटा वर्जन यूज कीजिए वह मेरे को ज्यादा बैटर लगा अभी के लिए मैं क्लासिक पर दिखा देता हूं लेकिन अगर आप बेटा वर्जन यूज करते हो वह ज्यादा बैटर है उसके अंदर आपको पूरी complete detail मिलती है अभी यहाँ पे हमारा चैनल पर चल रहे हैं कौन आपके चैनल को देख रहा है कौन सी हेंज के लोग आपके चैनल को देख रहे हैं किस country से आपका traffic आ रहा है कितने आपका ad revenue generator वह सारी चीज़े इसमें होती है इसके पाल यह आपका transcription आ जाता है इसके अंदर आप अपने चैनल का link अबर अगर YouTube प जिससे कि आपकी language भीना language वाले भी उसको देख सकते हैं उसके बाद यहां पर जो create के अंदर है यहां पर जो songs है यह copyright free songs है यह आप use कर सकते हो अपने चैनल के अंदर जब आप कोई video अपलोड कर रहे हो तो उसके अंदर use कर सकते हो और जो यह वाली music policies है यह सारे जो videos है यह free नहीं है यह सारे paid वाले हैं तो यह इन में लिखा हुआ है कि यह अगर use करने तो उसके लिए pay करना पड़े है वह ही वाली चीज है अभी हमारा जो channel 90% हो हो चुका है अब आताती है video upload करने की video कैसे कैसे upload करनी है तो उसके बाद हम upload video पे जाएंगे upload video पे जाएने के बाद जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ फाइल का option आएगा तो यहाँ से हम फाइल स्लेक करेंगे और यहाँ पे फाइल मैंने यहाँ पर स्लेक्ट करकर आप किसी को अगर share करोगे तो बाद में ये शो होगा लिंक आपका और किसी को चिस्टेम आप इसको share करोगे तो अभी के लिए फिर हम ये translation में जाते हैं यहां पे जो आपकी language है लेंग्विज से लेटेड जो जो चीजे ने सब चीजें यहां पर दिखा रहा है उसके बाद एडवांस के अंदर आपके सारे उप्शन आ जाते हैं आप किसको कमेंट अलाओ करना चाते हो यहाप अपनी वीडियो कोन सी कैटेगरी में डालोगे और उसके लावाब वीडियो की लैंग्वेज क्या है आपके जो जो वीड अपने चैनल पर स्लेक्ट कर सकते हो और उसके बाद यहां से यह वीडियो अप्लोड होती रहेगी कि अगर यह आपको वीडियो अप्लोड करने है उसके बाद यहां से आप इसको पब्लिश कर सकते हो अभी के लिए मैं इसको वीडियो को कैंसल कर देता हूं क्योंकि अब म I hope आप लोग वीडियो पसंद आई होगी और समझ में आएगा कैसे कैसे YouTube चैनल क्रेट करना और कैसे कैसे उसके उपर वीडियो बनानी है तो जाहिए YouTube चैनल बनाईए और अपनी वीडियो अपलोड कीजिए और पैसा कमाईए तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लि जैहिन बंदे मादरम